डेट है आज 17 जनवरी 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है थारू पीपल। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर वन के लिए इंपॉर्टेंट है। ये कम्युनिटी है, जाति है जो एसटी में आता है हमारे इंडिया में, शेड्यूल ट्राइब में। नाबार्ड है एक संस्था, National Bank for Agriculture and Rural Development. ये क्या काम करता है, देखो डायरेक्टली ये लोन नहीं देता किसानों को या रूरल डेवलपमेंट के लिए लोगों को, लेकिन ऐसे बैंक जो किसानों को लोन देते हैं, कर्ज देते हैं या रूरल डेवलपमेंट के लिए लोन देते हैं, उन बैंकों को ये लोन देता है। 1982 में इसको बनाया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और नाबार्ड ने स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रोवाइड करी है थारू पीपल को, इसलिए ये न्यूज़ में आए। यानी कि स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग का क्या मतलब है, कोई स्किल दक्षता सिखाना, कोई काम सिखाना कंप्यूटर से रिलेटेड या कोई काम जो हाथों से किया जा सके। तो इस तरह के जो जैसे हैंडलूम इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए कुछ बुनकर वगैरह का जो काम होता है, इस तरह से सिखाना, ऐसे स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड किए इन पीपल को। ये होते हैं थारू पीपल, देख सकते हो आप। फॉरेस्ट ऑफिशियल हैं जो कटारनिया घाट डिवीजन के, ये कटारनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का ये फॉरेस्ट ऑफिशियल हैं जो इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के, उन्होंने यहाँ पे जो ह्यूमन एनिमल कन्फ्लिक्ट होता है, ह्यूमन एनिमल कन्फ्लिक्ट क्या है, ह्यूमन या wild life, human wild life conflict या ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। देखो जब मैन जंगलों को काट देता है, आदमी जंगलों को काट देगा, डिफॉरेस्टेशन करेगा, तो जंगलों से जो जंगली जानवर हैं, एनिमल्स हैं, वो बाहर आ जाएंगे, फसलों को खा जाएंगे, फसलों को ख़राब कर देंगे, क्रॉप्स को। तो ह्यूमन और एनिमल का कॉन्फ्लिक्ट होगा, विवाद होगा। तो इस ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को कम करने के लिए इस एरिया में थारू पीपल को स्किल ट्रेनिंग दी जा रही है, जिसकी वजह से उन्हें रोजगार के साधन उपलब्ध हो सकें। तो थारू पीपल के बारे में डिटेल से डिस्कस करते हैं। ये हमारे इंडिया का इंडिजिनस ग्रुप है और सिर्फ इंडिया में ही नहीं पाया जाता है, ये इंडिया में और नेपाल में भी पाया जाता है। जैसे ये देख रहे हो आप वर्ल्ड में, यहाँ पे ये नेपाल और इंडिया है, नेपाल में पॉपुलेशन पाई जाती है और इंडिया का जो बॉर्डर एरिया है यहाँ पे उत्तर प्रदेश में, यहाँ इनकी पॉपुलेशन पाई जाती है थारू पीपल की। यानी कि तराई रीजन में, हिमालयन फुटहिल है उसके तराई रीजन में, जो आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, ये ग्रेटर हिमालय है, हिमालय के पार्ट ग्रेटर हिमालय, इससे ऊपर ट्रांस हिमालय है, ट्रांस हिमालय, फिर ग्रेटर हिमालय, मिडल हिमालय, फिर सबसे नीचे ये आउटर हिमालय, ये जिसे शिवालिक हिमालय भी बोलते हैं। तो शिवालिक हिमालय से साउथ में तराई रीजन आ जाता है। ये ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा, ये हिमालयन माउंटेन है जो उसके पार्ट हैं ये। तो तराई रीजन में इसकी पॉपुलेशन मिलती है थारू पीपल की। थारू पीपल देखो ऑफिशियली ज़्यादा तो नेपाल में इनकी पॉपुलेशन है 1.5 मिलियन, यानी कि 15 लाख लोग नेपाल में रहते हैं और इंडिया में लगभग एक लाख सत्तर हज़ार लोग रहते हैं इंडिया में थारू पीपल।
कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं? देखो ये रीजनल लैंग्वेज है, इनकी क्षेत्रीय भाषा, क्षेत्रीय बोली बोल सकते हो, डायलेक्ट। डायलेक्ट का मतलब है कि वो प्रॉपर एक भाषा नहीं है जिसका कोई स्क्रिप्ट हो, लिपि हो या उसका अलग से कोई पहचान हो, बस ये है रीजनल लेवल पे, लोकल लेवल पे बोली जाती है, उसे बोलते हैं डायलेक्ट, बोली। थारू बोली बोली जाती है इनकी, इसी कम्युनिटी का नाम भी थारू है और थारी बोली का, थारू बोली का नाम है। कौन सी लैंग्वेज से बिलोंग करती है थारू जो बोली है? देखो इंडो यूरोपियन फैमिली की लैंग्वेज बोली जाती है हमारे इंडिया में, उनका सब ग्रुप है इंडो ईरानियन ग्रुप, उसी के अंदर है इंडो आर्यन सब ग्रुप, उसकी ही लैंग्वेज है ये थारू डायलेक्ट है जो। मोस्ट थारू प्रैक्टिस करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, कृषि करते हैं, पशु रखते हैं, कैटल, गाय बैल, यहाँ पे एनिमल का शिकार भी करते हैं जंगलों में, फिश वगैरह का ये पालन करते हैं, फॉरेस्ट प्रोडक्ट है उनको कलेक्ट करते हैं और अपना जीवन यापन जीवन यापन चला देते हैं। देखो वैसे तो ये हिंदू ही हैं, मगर हिंदू पीपल के साथ साथ ये हिंदू धर्म को मानते हैं, लेकिन हिंदू धर्म की जो प्रैक्टिसेस हैं, ट्रेडिशन है, कल्चर हैं, उसके साथ साथ ये और भी इनके ट्रेडिशनल रिचुअल स्पेशलिस्ट हैं, यानी कि और भी कई सारी ट्रेडिशन है जिनको ये फॉलो करते हैं। जो थारू विलेज है उसमें एक काउंसिल होती है और उसका हेडमैन होता है एक, यानी कि मुखिया, वो थारू विलेज को चलाता है, गवर्न करता है। जो ये कटारनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसमें इन थारू पीपल को ट्रेनिंग दी जा रही है, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है ये भी आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे दुधवा टाइगर रिजर्व है। दुधवा टाइगर रिजर्व का ही पार्ट है ये Katarnia Ghat wild life sanctuary. भरा ये बहराइच डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में, वहाँ पे तराई रीजन में लोकेटेड है ये कटारनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। आपको लोकेशन याद रखनी है इसकी और इसमें क्या क्या पाया जाता है ये भी याद रखना है। ये इंडिया और नेपाल के जो टाइगर हैबिटेट है उसको कनेक्ट करता है, यानी कि इंडिया से नेपाल में जो जंगल है टाइगर आते जाते रहते हैं उसको कनेक्ट करता है ये Katarnia Ghat wild life sanctuary. Flora कौन कौन से मिलते हैं इसमें? फ्लोरा का मतलब प्लांट एंड ट्री। यहाँ पे साल ट्री मिलता है। साल आपने देखा होगा लकड़ी, पहले देखो अब तो क्या है, जब घर बनाए जाते हैं तो गाटर या पथरी यूज करते हैं। गाटर की जगह पे पहले साल की लकड़ी यूज की जाती थी, गाटर की जगह पे बहुत ज़्यादा हार्ड होती है ये। टीक फॉरेस्ट, टीक भी हार्ड लकड़ी होती है इसकी भी, टीक की। लस ग्रास लैंड पाए जाते हैं, घास के मैदान। स्वैम्प पाए जाते हैं, वेटलैंड। वेटलैंड आप जानते हो आर्द्रभूमि, ऐसी भूमि जहाँ पे कुछ समय के लिए साल में या साल में पूरे सालों साल परमानेंटली पानी भरा हुआ रहता है, उसे बोलते हैं वेटलैंड या आर्द्रभूमि। स्वैम्प क्या है? स्वैम्प में भी देखो दलदल बोलते हैं हिंदी में तो, लेकिन देखो दो वर्ड है, इनसे आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक बोलते हैं मार्सिस और एक होता है स्वैम्प। स्वैम्प और मार्सिस दोनों दलदल ही हैं, लेकिन दोनों में फर्क है थोड़ा सा। देखो मार्सिस वो होता है जैसे यहाँ पे पानी भरा और इसमें घास उग रही है, तो ये हो गया मार्सिस, दलदल है। स्वैम्प क्या है, यहाँ पे पानी भरा हुआ है, इसमें घास के साथ साथ बड़े बड़े पेड़ भी हैं, वो हो गया स्वैम्प, ये भी दलदल है। तो यहाँ पे स्वैम्प भी मिलता है। फोना में क्या मिलता है, यानी कि पशु पक्षी, फोना में क्या मिलता है?
एंडेंजर्ड स्पीसीज मिलते हैं बहुत से। घेरियाल है, घड़ियाल मगरमच्छ की एक प्रजाति है, टाइगर मिलता है, राइनो मिलता है, गेंडा, गंगेटिक डॉल्फिन। गंगेटिक डॉल्फिन के बारे में जानते हो आप, गंगा नदी में मिलती है डॉल्फिन। स्वैम्प डियर मिलता है, हिरन, हिस्पिड हेयर, खरगोश, बंगाल फ्लोरिकन, ये पक्षी की प्रजाति है। ये याद होना चाहिए आपको, इस तरह से पूछ लेता है यूपीएससी, तीन चार दे देता है और कह देता है क्या है ये, पक्षी है या पशु है या ह्यूमन की प्रजाति है, कोई मंकी की प्रजाति है, ऐसे पूछ लेता है। तो बंगाल फ्लोरिकन ये जैसे बतख होती है ना, इस तरह की पक्षी होती है। वाइट बैक्ड और लॉन्ग बिल्ड वल्चर्स, ये गिद्ध की प्रजाति हैं, ये भी बतख की तरह दिखते हैं, थोड़े बड़े होते हैं लेकिन गिद्ध। नेक्स्ट टॉपिक है L H S four seventy five B, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। नासा ने अभी इसको फाइंड किया है। नासा क्या है? National Aeronautics and Space Administration. जैसे हमारे इंडिया की इसरो स्पेस एजेंसी है, ऐसे नासा अमेरिका की है। इसका एक टेलीस्कोप है, टेलीस्कोप मतलब दूरबीन बोलते हैं हिंदी में, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। ये अभी देखो वर्ल्ड का सबसे अच्छा बेटर टेलीस्कोप है। इसके बारे में यूपीएससी ने 2022 के mains में क्वेश्चन भी पूछा था। तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के जरिए ये पहली बार, इस टेलीस्कोप से पहली बार एक एक्सोप्लैनेट डिस्कवर किया है, उसी का नाम रखा है ये L H S four seventy five B. क्या है ये? एक्सोप्लैनेट, याद रखना एक्सोप्लैनेट। एक्सोप्लैनेट क्या होते हैं ये अभी जानेंगे अभी हम। ये देखो इस तरह का ये प्लानेट है, ग्रह हमारे अर्थ की तरह का ही दिखाई देता है। ये रिसर्चर ने नाम रखा है इसका एक्सोप्लैनेट। ये अर्थ के सेम साइज का है लगभग, जैसा हमारी अर्थ है जिस पर हम रहते हैं पृथ्वी, उसकी तरह का साइज का है ये। और अर्थ से कितना दूर है ये? 41 लाइट ईयर्स दूर है। लाइट ईयर्स में कितना किलोमीटर होता है? देखो एक साल में लाइट जितनी दूरी तय करेगी उसे बोलेंगे लाइट ईयर। देखो आपको पता है जो प्रकाश है यानी कि लाइट है, सूरज से आ रही है या है आपके घर में बल्ब है उससे लाइट निकल रही है, वो कितनी तेज़ी से चलती है। जैसे अभी आपने बल्ब जलाया, पूरे रूम में लाइट फैल जाती है चारों तरफ। कितनी इसकी स्पीड होती है? 3 लाख किलोमीटर प्रति घंटा, आपने पढ़ा ही होगा, 3 लाख किलोमीटर प्रति घंटा। सोचो एक सेकंड में चलती है 3 लाख किलोमीटर, तो एक साल में कितने किलोमीटर चलेगी? करोड़ों अरबों किलोमीटर। तो वो हो गया लाइट ईयर। तो 41 लाइट ईयर्स दूर है अर्थ से। और ये अपना जो चक्कर है स्टार के चारों ओर, ये 2 दिन में कर लेता है पूरा, 2 दिन में पूरा कर लेता है। रेड ड्वार्फ स्टार है जिसके चारों ओर ये चक्कर लगाता है ग्रह, जो अभी मिला है exoplanet L H S four seventy five B. Exoplanet क्या होते हैं? देखो हमारा सोलर सिस्टम है, आपको पता है, जितना भी आपको पूरा आसमान में दिखाई दे रहा पूरा यूनिवर्स है ये। यूनिवर्स मतलब ब्रह्मांड।
ब्रह्मांड के अंदर बहुत सारी करोड़ों अरबों गैलेक्सीज होती हैं। हमारी गैलेक्सी जिसमें अर्थ है उसका नाम है मिल्की वे, दुग्ध मेघला हिंदी में बोलते हैं मिल्की वे। बहुत सारी गैलेक्सी होती है, उनमें एक सोलर सिस्टम जरूर होता है, ऐसा वैज्ञानिक कहते हैं साइंटिस्ट। जैसे हमारी मिल्की वे में गैलेक्सी में सोलर सिस्टम है, सन एक स्टार है उसमें, और सन के चारों ओर कुछ ग्रह चक्कर लगा रहे हैं। हमारे अर्थ और बाकी ग्रह को मिला के आठ ग्रह हैं, कुछ छोटे ग्रह हैं, कुछ धूमकेतु हैं यानी कि कुछ एस्टेरॉयड है, कुछ कॉमेट हैं, क्षुद्र ग्रह और कॉमेट्स वगैरह, तो ये चक्कर लगा रहे हैं। इसी तरह से जो एक्सोप्लैनेट है, हमारा सोलर सिस्टम में नहीं है ये, कहाँ है? हमारे सोलर सिस्टम से बाहर, यानी कि हमारा सोलर सिस्टम है सन, सूरज के चारों ओर लगा रहे हैं ग्रह चक्कर, ये हो गया हमारा सोलर सिस्टम। अर्थ जिस पे हम रह रहे हैं वो हमारा प्लानिट है। इसी तरह एक्सोप्लैनेट हमारे सोलर सिस्टम से बाहर होगा, कहीं कहीं पे बाहर, तो वो हो गया एक्सोप्लैनेट। तो ये एक्सोप्लैनेट स्टार का ऑर्बिट करता है अपने, इसका कोई अपना स्टार होगा, जैसे हमारे अर्थ चारों ओर चक्कर लगा रही है सन के, सूरज के, ऐसे इसका भी कोई सूरज होगा, स्टार होगा, एक्सोप्लैनेट जो मिला है। डिफरेंट साइज के होते हैं एक्सोप्लैनेट, ऐसा नहीं है अर्थ के साइज के होते हैं, बहुत बड़े भी हो सकते हैं जुपिटर की तरह, जुपिटर से भी बड़े हो सकते हैं, जैसे बृहस्पति ग्रह उससे भी बड़े हो सकते हैं गैस फॉर्म में, या रॉकी चट्टान फॉर्म में, जैसे अर्थ है चट्टान फॉर्म में, इसकी तरह हो सकते हैं, इससे छोटे भी हो सकते हैं। इन पे डिफरेंट टेम्परेचर हो सकता है, हो सकता है सौ डिग्री से भी ज़्यादा टेम्परेचर हो, पानी उबलता रहे वहाँ पे, या इतना कोल्ड हो सकता है बर्फ़ जमी रहे, कुछ भी टेम्परेचर हो सकता है। साइंटिस्ट देखो डायरेक्टली तो जाके कोई डिस्कवर नहीं करता है कि वहाँ पे गया हो साइंटिस्ट देखा हो, इनडायरेक्ट मेथड से पता लगाते हैं, डिस्कवर करते हैं एक्सोप्लैनेट्स के बारे में। और इनडायरेक्ट जो मेथड यूज करते हैं उसे बोलते हैं ट्रांजिट मेथड यूज करते हैं। जो स्टार की जो लाइट डिम होती है या तेज होती है या कम होती है, उससे ये मेजरिंग करते हैं एक्सोप्लैनेट को साइंटिस्ट। और ऐसा मानते हैं, देखो जितने भी प्लानेट हैं, जैसे एक्सोप्लैनेट मिले हैं, उनके पास एक स्टार होगा, जैसे अगर एक स्टार है तो स्टार का कम से कम एक प्लानेट तो होगा जो इसके चारों ओर चक्कर लगा रहा होगा, या इससे ज़्यादा भी प्लानेट हो सकते हैं जो इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हों। हमारे सोलर सिस्टम से बाहर कोई स्टार है, स्टार के पास एक प्लानेट तो होगा जरूर, या एक से ज़्यादा होंगे, ऐसा साइंटिस्ट कहते हैं, वैज्ञानिक कहते हैं। तो इस एक्सोप्लैनेट का फ़ायदा क्या होगा जो डिस्कवर किया है? फ़ायदा ये होगा कि ये जो एक्सोप्लैनेट मिला है इसका सोलर सिस्टम क्या है, इसको समझने में हमें मदद मिलेगी। और जब हम इसके सोलर सिस्टम को समझ सकेंगे तो हो सकता है हमारा भी तो सोलर सिस्टम कुछ इस तरह से ही बना होगा, ऐसे ही तो यूनिवर्स की उत्पत्ति हुई होगी। तो क्या होगा, हमें पता चलेगा हमारा सोलर सिस्टम कैसे इवॉल्व हुआ, कैसे इवोल्यूशन हुआ, कैसे यूनिवर्स बना, तो इन सब के हमें आंसर मिल सकेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है डॉपलर वेदर रेडार। देखो इसके बारे में detailed lecture science and tech की प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, और वो 10 से 15 मिनट का या 20 मिनट का लेक्चर होगा, बहुत ही डिटेल में। और इससे यूपीएससी ने प्रीलिम में कई बार क्वेश्चन पूछा है।
और न्यूज़ में ही रहता है, आगे भी पूछा जा सकता है, तो डिटेल में आप वहाँ देख लें। जितना ये न्यूज़ में है अभी उतना ही मैं डिस्कस करूँगा। प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है ये। एक सौ अड़तालीसवां फाउंडेशन डे था ये हमारा जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है। ये India meteorological department ministry of earth science के अंडर काम करता है। फोर ये फोरकास्टिंग करता है, मतलब भविष्यवाणी करता है मौसम की, वेदर फोरकास्टिंग करता है ये आईएमडी। तो इसके फाउंडेशन डे था, यानी कि जब ये बना था एक सौ अड़तालीसवां दिवस था इसका। तो इसने कहा है कि 2025 तक हमारी सारी कंट्री में डॉपलर वेदर रेडार नेटवर्क लगा दिया जाएगा, जो पूरी हमारी देश को कवर करेगा। ये इस तरह के होते हैं डॉपलर रेडार। जो अर्थ साइंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि चार डॉपलर वेदर रेडार सिस्टम एक वेस्टर्न हिमालयन स्टेट्स में, जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में लगाए जाएंगे और आने वाले समय में और भी जगह जगह पे ये लगाए जाएंगे रेडार सिस्टम। तो रेडार काम कैसे करते हैं और क्या काम आता है? देखो रेडार होता क्या है, रेडार सिर्फ क्या रेडियो वेव्स ही होती हैं, एनर्जी ऑफ बीम्स, जैसे वेव्स हैं, जैसे आपने देखा होगा सूरज देखा या आपके घर में बल्ब है उससे किरणें आ रही हैं देखना उसकी तरफ, आपको पता चलेगा। इस तरह की रेज होती हैं, रेडियो वेव्स होती हैं, रेडार से रेडियो वेव्स निकलती हैं जिन्हें बीम ऑफ एनर्जी भी बोलते हैं। ये एक एंटीना जो दिखाई दे रहा था आपको ऊपर, ये एंटीना, इससे रेडियो वेव्स निकलती हैं, रेडियो वेव्स निकलती हैं और जिस ऑब्जेक्ट को हमें मेजर करना कि कितनी दूरी पे है, डिस्टेंस पता लगा सकते हैं हम इससे कितनी दूरी पे ये ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे रेडार से वेव्स जाएंगी, रेडियो वेव्स, इससे टकरा के वापस आएंगे। और आपने मैथ में पढ़ा होगा ना, क्या पढ़ा होगा, चाल बराबर दूरी बटे समय, पढ़ा होगा ना ये, यानी कि स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन में टाइम, पढ़ा होगा आपने। तो ये फॉर्मूला लगा के हमारे पास क्या है, हमें पता है कि रेडियो वेव्स हैं जो किरणें हैं, कितनी मतलब कितनी उनकी स्पीड होती है, तीन लाख किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड से चलती हैं। तो स्पीड है हमारे पास, और कितने टाइम में लौट के आई है। मान लो अभी हमने कोई टाइम मान, मान लो दस बज रहे हैं, दस बजे ये लाइट हमने छोड़ी रेडियो वेव्स, और वापस कितने सेकंड में आई हमारे पास, तो सेकंड टाइम भी हो गया हमारे पास। तो हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं, स्पीड है हमारे पास, टाइम है। तो इस तरह से ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पे हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं इसके जरिए, और डायरेक्शन पता लगा सकते हैं इसके जरिए कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में है, इस तरह से। और आपको पता होगा आजकल तो सिग्नल जो होते हैं, रेड लाइट जहाँ पे लगी होती है, ग्रीन रेड लाइट सिग्नल होते हैं, उन पर रेडार लगे होते हैं। कोई बंदा मान लो स्पीड ज़्यादा तेज़ी से चला रहा है, जो जितनी लिमिट है रोड पे उससे ज़्यादा लगा रहा है, तो ऑटोमेटिक चालान आ जाता है उसके मोबाइल पे, फिर उसे भरना पड़ता है। तो इस तरह से रेडार का ट्रैफिक लाइट के साथ भी यूज होता है, ट्रैफिक रोड पे भी यूज होता है इसका। तो एप्लीकेशन भी आपको याद रखनी है कहाँ कहाँ पे रेडार यूज होता है। और डॉपलर रेडार क्या है, देखो वही रेडार है लेकिन इस रेडार में डॉपलर इफेक्ट का यूज होता है। डॉपलर रेडार में डॉपलर इफेक्ट का यूज होता है वेलोसिटी डेटा प्रोड्यूस करने में और किसी डिस्टेंस को, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को पता लगाने में।
जो रेडार सिस्टम है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि कौन सा टारगेट किस डायरेक्शन में और कहाँ पे मूव कर रहा है, क्या पोजीशन है, उसकी पोजीशन डायरेक्ट की टारगेट की पता लगाई जा सकती है। जो डॉपलर रेडार है फोरकास्टिंग में भी हमारी मदद करता है कि रेनफॉल कब होगा, क्लाउड कहाँ पे ज़्यादा बन रहे हैं, कहाँ पे कम बन रहे हैं, कहाँ पे रेनफॉल हो सकता है, या थंडर स्टॉर्म कहाँ पे होने वाला है, लाइटनिंग बिजली कहाँ पे पड़ कड़कने वाली है, पड़ने वाली है, ये सब पता लगाया जा सकता है डॉपलर रेडार से। तो डॉपलर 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 इफेक्ट का यूज करके पता लगाता है Doppler radar. Doppler Doppler effect क्या होता है? डॉपलर इफेक्ट जो होता है 1842 में ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रियन ऑस्ट्रियन ऑस्ट्रिया एक कंट्री है, वहाँ के एक फिजिसिस्ट थे, साइंटिस्ट थे समझ लो, क्रिश्चियन डॉपलर, इनके नाम पे इसका नाम रखा गया क्योंकि इन्होंने पहली बार इसको डिस्कवर किया था डॉपलर इफेक्ट को। क्या है डॉपलर इफेक्ट? देखो, किसी फ्रिक्वेंसी से रेडियो वेव्स हमने अभी छोड़ी तो ये फ्रिक्वेंसी कौन सी है हमें पता है, इस फ्रिक्वेंसी और ये फिर साउंड या लाइट वेव्स गई यहाँ से सोर्स से, और जब ये ऑब्जर्वर के पास पहुंची तो क्या फ्रिक्वेंसी है इनके बीच में, इनके बीच में फ्रिक्वेंसी के बीच में जो डिफरेंस है उस डिफरेंस को ही हम डॉपलर इफेक्ट बोलते हैं। तो ये ऑब्जर्वर की मोशन को पता लगा सकते हैं, वेव सोर्स की मोशन को पता लगा सकते हैं इससे। तो इस तरह से यूज होता है इसका डॉपलर इफेक्ट का। इसकी वजह से देखो डॉपलर इफेक्ट की वजह से हम ये भी पता लगाते हैं कि यूनिवर्स एक्सपेंड करता जा रहा है, जो ब्रह्मांड है वो बढ़ता जा रहा है, ज़्यादा फैलता जा रहा है, और तो इससे डॉपलर इफेक्ट की वजह से हम पता लगाते हैं। रेड शिफ्ट जो हो रहा है, रेड लाइट का शिफ्ट देखने को मिलता है, उस लेक्चर में अच्छे से डिस्कस किया हुआ है, साइंस एंड टेक की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो। नेक्स्ट टॉपिक है financial service institution bureau, prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर थ्री के लिए, इकोनॉमी के लिए इंपॉर्टेंट है। ये अभी न्यूज में है क्योंकि इसने अपनी रिकमेंडेशन दी है। क्या रिकमेंडेशन दी है? सिफारिश कि कुछ बैंक हैं, सरकारी बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, उनके डायरेक्टर को अपॉइंट करने के लिए रिकमेंडेशन भेजी है गवर्नमेंट के पास। देखो इससे पहले बैंक ऑफ ये बैंक बोर्ड ब्यूरो था, बैंक बोर्ड ब्यूरो पहले ये रिकमेंडेशन देता था गवर्नमेंट को, ये सहाय मतलब सहायता करता था गवर्नमेंट की, सिफारिश करता था कि इस आदमी को किसी बैंक का डायरेक्टर चेयरमैन बनाया जाए, लेकिन ये बॉडी हटा दी, उसकी जगह पे ये बना दिया F S I B, financial services institution bureau. अब ये ये काम करता है जो बैंक बोर्ड ब्यूरो करता था। अभी इसने bank of Baroda, bank of India के मैनेजिंग डायरेक्टर की पोस्ट को लिए नाम सुझाए हैं, गवर्नमेंट को दिए। याद रखना सिर्फ रिकमेंडेशन देता है, सिफारिश देता है, फाइनल डिसीजन इसका नहीं चलता, इस जो ये इंस्टीट्यूशन है इसका फाइनल डिसीजन नहीं चलता है। तो गवर्नमेंट बॉडी है ये, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस के अंडर काम करती है। ये जो फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन बोर्ड है, ब्यूरो है सॉरी, ये ब्यूरो किसके अंडर काम करता है? Department of financial service. और ये डिपार्टमेंट कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Ministry of finance. ये आपको सब याद रखने हैं, ये याद होने चाहिए आपको। वित्त मंत्रालय के अंदर आता है ये डिपार्टमेंट, इसके अंदर ये काम करता है। बैंक बोर्ड ब्यूरो पहले था एक बोर्ड, इसको हटा के ये बनाया गया अभी एफ एस आई बी। क्या स्ट्रक्चर है इसका? एक इसका चेयरमैन होता है, चेयरपर्सन बोल सकते हो आप, चेयरपर्सन जो हेड करता है इसको, सेंट्रल गवर्नमेंट का नॉमिनी होता है ये। इस बोर्ड में बहुत सारे मेंबर होते हैं। जो डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस है उसके सेक्रेटरी जो होते हैं, जैसे आप आई ए एस बनोगे, प्रमोशन होके सेक्रेटरी के लेवल पे जाओगे, या आई आर एस हो तो आई आर एस भी जा सकता है, आई आर एस ही नॉर्मली जाता है फाइनेंशियल सर्विस में, तो सेक्रेटरी जब बनोगे आप भी इसके मेंबर बन सकते हो। या insurance regulatory development authority of India IRDAI के चेयरमैन है, वो भी इसके मेंबर होते हैं बोर्ड के। डेप्यूटी गवर्नर होते हैं एक आरबीआई के, वो भी इसके मेंबर होते हैं। और बहुत सारे देखो इसमें बहुत सारे तो क्या तीन पार्ट टाइम मेंबर भी होते हैं, तीन पार्ट टाइम मेंबर होते हैं जिनको एक्सपीरियंस होता है बैंकिंग का या इंश्योरेंस सेक्टर में से भी तीन मेंबर और आते हैं इसमें। प्राइमरी रोल क्या है इसका फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन बोर्ड का? पहला तो यही है कि देखते हैं कि इस मैन में कैपेबिलिटी है कि इसे डायरेक्टर की पोस्ट पे या चेयरमैन की पोस्ट पे बिठाया जाए, ये देखते हैं। और गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन देते हैं, फुल टाइम डायरेक्टर और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की रिकमेंडेशन प्रोवाइड करते हैं। फाइनल डिसीजन कौन लेता है फिर? फाइनल डिसीजन लेता है अपॉइंटमेंट कमेटी। ये अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट होती है, इसको हेड कौन करते हैं? खुद प्राइम मिनिस्टर। तो ये अपॉइंटमेंट कमेटी ही फाइनल डिसीजन लेती है इसकी रिकमेंडेशन के आधार पे, जो F S I B recommendation करता है। इसके मैंडेट क्या है, यानी कि और फंक्शन क्या है एफ एस आई बी के, फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो के? ये गाइडलाइंस प्रोवाइड करती है कि जनरल मैनेजर हैं या डायरेक्टर हैं पब्लिक सेक्टर बैंक के, इंश्योरेंस कंपनीज के, उनको गाइडलाइंस प्रोवाइड करती है। या प्राइवेट बैंक है, प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी है, उनके लिए भी डायरेक्शन प्रोवाइड करती है। बिजनेस स्ट्रेटजी कैसी होंगी, कैसे फॉर्मुलेट करना है, सब ये प्रोवाइड करते हैं। और मॉनिटर करते हैं ये performance, performance public sector bank की परफॉर्मेंस को मॉनिटर करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, असेसमेंट करते हैं। इंश्योरेंस कंपनी का भी असेसमेंट और मॉनिटरिंग करते हैं ये। नेक्स्ट टॉपिक है सोल ऑफ स्टील चैलेंज। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। तो अभी ये जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, इन्होंने लॉन्च किया इसको सोल ऑफ स्टील चैलेंज या soul of steel alpine challenge. क्या है ये? देखो इसमें मेन काम ये है कि जो बॉर्डर एरिया इंडिया के, इंडिया के बॉर्डर एरिया हैं, उन पे क्या है, टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट करना है। ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट बॉर्डर एरियाज पे देखने के लिए आए, क्योंकि बॉर्डर एरियाज पे लोगों के लिए ना लाइवलीहुड के सोर्सेज कम है, इनकम सोर्स बहुत कम है, लोगों के लिए रोजगार नहीं है, वहाँ पे कुछ इनकम हो नहीं पाती। जब यहाँ पे टूरिस्ट आएंगे तो वहाँ से लोगों से वहाँ की दुकानें हैं, कुछ उनका सामान खरीदेंगे, कोई मान लो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में या कोई ऑटो रिक्शा चलाता है या कुछ चलाता है तो उनको रोजगार मिलेगा। तो इस तरह से ये बॉर्डर एरियाज़ में टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट करने के लिए स्कीम है और ये चलाई गई थी वेटरन डे पे। वेटरन बोलते हैं जो पूर्व सैनिक होते हैं, रिटायर हो जाते हैं, उनको बोलते हैं। जैसे कोई फौजी रिटायर होगा वेटरन बोलेंगे, या कोई अनुभवी व्यक्ति वेटरन।
तो ये देहरादून में इवेंट स्टार्ट किया गया और वहाँ पे इस चैलेंज स्टार्ट किया गया। इसमें 12 इंडियन पार्टिसिपेंट हैं, प्लस में 6 इंटरनेशनल टीम भाग लेंगी जो 18 से 30 30 साल के इसमें ग्रुप में लोग होंगे। और इस चैलेंज में देखो तीन महीने तक ये चैलेंज चलेगा, लोगों में ये कंपेन चलाएंगे और जानकारी उपलब्ध कराएंगे, स्प्रेड करेंगे, अवेयरनेस जागरूकता फैलाएंगे। इसको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है इस चैलेंज को? एक क्लो ग्लोबल एक एंटिटी है जिसमें वेतरन ही है इस ग्रुप में। क्लो ग्लोबल एक एंटिटी है, एक ऑर्गेनाइजेशन मान लो, संस्था मान लो, ग्रुप है एक समूह जिसमें पूर्व सैनिक डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के रहते हैं, वो इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक है कारेन एथनिक पीपल, या करेन भी हो सकती है इसकी प्रोनाउंसिएशन, क्योंकि ये हमारे इंडिया में नहीं पाए जाते, म्यांमार में है लोग। एक जाति है, कास्ट है, कास्ट का नाम है करेन। कारण ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी न्यूज में इसलिए आया क्योंकि देखो म्यांमार की जो मिलिट्री है उसने कुछ एयर स्ट्राइक किया, बम डाले इस कम्युनिटी पर, और यहाँ पे पांच लोग मर गए, करण कम्युनिटी से बिलोंग करते थे। ये इस तरह के दिखते हैं कुछ, ये बच्चे करण कम्युनिटी से हैं। ये मेनली साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं, लेकिन इनका ओरिजिन गोबी डिजर्ट है जो चाइना का, मंगोलिया और चाइना के बीच में, मंगोलिया में, तिब्बत में इनका ओरिजिन हुआ, यानी कि यहाँ से लोग निकले, फिर डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में जाके बस गए, म्यांमार में या फिर थाईलैंड में, ईस्टर्न म्यांमार है सालविन रिवर के पास, म्यांमार में सालविन रिवर, इरावेडी रिवर का डेल्टा वहाँ पे बसे हुए हैं। इरावेडी रिवर है जो नदी, ये म्यांमार की सबसे बड़ी नदी है इरावेडी रिवर। रिलीजन क्या है इनका, धर्म देखो मोस्टली पीपल हैं बुद्धिस्ट, यानी कि बौद्ध धर्म को मानते हैं टू थर्ड पीपल, लेकिन कुछ पीपल क्रिश्चियन में भी कन्वर्ट हो गए हैं। जब ब्रिटिश गवर्नमेंट थी ना यहाँ पे म्यांमार में, इंडिया में, तो बहुत सारे कारण पीपल को कन्वर्ट कर दिया था क्रिश्चियनिटी में, तो लगभग थर्टी परसेंट पीपल क्रिश्चियन है इस कम्युनिटी के, कारण कम्युनिटी के। पॉपुलेशन कितनी है इनकी? लगभग चार मिलियन, यानी कि चालीस लाख। लैंग्वेज कौन सी बोलते हैं? तिब्बतो बर्मन फैमिली की लैंग्वेज बोलते हैं, और इनके डायलेक्ट भी हैं, यानी कि रीजनल लेवल पे जो भाषा वो बोली बोली जाती है, भाषा तो नहीं बोलेंगे, बोली बोली जाती है, जैसे पी डब्ल्यू वो गो, ये प्रोनाउंसिएशन पता नहीं कुछ और भी हो सकती है इसकी, तो ये डायलेक्ट भी बोली जाती है इनके द्वारा। नेक्स्ट टॉपिक है बिम्स्टेक, प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है और थ्री के लिए भी। बिम्स्टेक एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी अभी एक मीटिंग हुई जो इंडिया ने होस्ट की, मेजबानी की, न्यू दिल्ली में इसकी मीटिंग हुई। फुल फॉर्म है इसकी Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. तो ये इसकी working group, joint working group की एक मीटिंग हुई काउंटर टेररिज्म पे और ट्रांसनेशनल क्राइम के ऊपर, कि टेररिज्म जो आतंकवाद बढ़ रहा है इसको कैसे रोका जाए। इस पे जो मीटिंग हुई है इसमें traditional, non traditional security threats जो भी है बिम्स्टेक रीजन में, बिम्स्टेक रीजन का मतलब बिम्स्टेक के जितने भी कंट्री है उनमें जितने भी थ्रेट हैं, सिक्योरिटी थ्रेट्स, सुरक्षा को लेके जो ये धमकियाँ आती हैं या टेररिज्म फैल रहा आतंकवाद, इसको रोकने के लिए यहाँ पे डिस्कशन किया गया। काउंटर टेरर डील करने के लिए कुछ पॉलिसी नियम अपनाए गए, जैसे इंटेलिजेंस शेयरिंग करेंगे, आपस में जो भी रिपोर्ट मतलब कोई भी जानकारी मिलती है टेररिज्म के बारे में आपस में शेयर करेंगे। लीगल और लॉ इन्फोर्समेंट, जो भी कानून है टेरर से रिलेटेड उनको इन्फोर्समेंट करना, लागू करना सही से। रेडिकलाइजेशन और टेररिज्म को काउंटर करना। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट है जो, उसको ढंग से इम्प्लीमेंट करना। और फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म है, यानी कि आतंकवाद को बढ़ाने के लिए जो लोग पैसा देते हैं, कोई ग्रुप है कोई भी, उनको रोकना, उनसे लड़ना। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब जो काले धन का सर्कुलेशन ज़्यादा उसको रोकना। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है कि सफ़ेद काले धन को सफ़ेद धन में कन्वर्ट करते हैं ना, ब्लैक मनी है कोई, ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को मनी लॉन्ड्रिंग बोलते हैं, तो इसको रोकना। ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो होती है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मतलब है मानव का मानव तस्करी, यानी कि लोगों का वस्तु की तरह खरीदना या बेचना, इसको रोकना। नारकोटिक ड्रग्स हैं, नशीली दवाएं हैं, साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेज हैं, प्रीकसर केमिकल्स वगैरह हैं, इनका जो आवागमन होता है इनको रोकना। बिम्स्टेक क्या है? बिम्स्टेक देखो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो 1997 में बनाई गई थी और इसका हेडक्वार्टर बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में है, ढाका 1997 में बनाई गई थी ये। और इसके मेंबर कंट्री कौन कौन है? Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Bhutan, Nepal. देखो इंडिया के चारों ओर ही हैं सारे ये, मतलब तीन और कह सकते हो। श्रीलंका आप जानते हो कहाँ पे है, ये देख दिखा देता हूँ मैं आपको। देखो ये इंडिया तो है ही, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, इधर थाईलैंड है और ये श्रीलंका है। ये सात कंट्री इसके मेंबर है। और जब ये स्टार्ट किया गया था तो बैंक बैंकॉक डिक्लेरेशन आई थी, एक बैंकॉक घोषणा पत्र, इसके जरिए ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी बिम्स्टेक। नेक्स्ट टॉपिक है चुनयुन। चुनयुन एक टर्म न्यूज में थी अभी, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है बस। चुनयुन एक यात्रा है, ट्रेवल, कहाँ पे होती है? चाइना में। चाइना का जो न्यू ईयर आता है ना, चाइनीज न्यू ईयर, जो लूनार कैलेंडर पे बेस्ड होता है। देखो एक बात बताता हूँ आपको, कई बार क्या होता है इंग्लिश के जो क्वेश्चन आता है उसमें हम कंफ्यूजन हो जा कंफ्यूजन हो जाती है हमें। कैलेंडर की स्पेलिंग में हम सोचते हैं ई आर है पीछे, तो याद रखना ए आर है ये। तो ये छोटी सी बात है लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता, आपको पता तो अच्छी बात है। तो लूनार कैलेंडर क्या होता है? चंद्रमा की मूवमेंट पे बेस्ड जो कैलेंडर बनता है उसको बोलते हैं लूनार कैलेंडर। मून के बेस्ड पे जो कैलेंडर बनता है। तो लूनार कैलेंडर के आधार पे चाइनीज न्यू ईयर जब होता है उस पर यात्रा होती है, ट्रैवल करते हैं बहुत सारे लोग, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है उस समय पे। तो ये ट्रैवलिंग जो होती है उसी को बोलते हैं चुनियन। इसकी प्रोनाउंसिएशन चाइनीज़ भाषा में कुछ और भी हो सकती है, इस तरह के नाम होते हैं चाइनीज़ में, आपको पता ही होगा।
तो इसकी कोई फिक्स डेट तो नहीं है न्यू ईयर की। न्यू ईयर किस पे बेस होता है? मून की पोजीशन पे। मून की पोजीशन पे निर्धारित करते हैं कि इस बार नया साल कब से स्टार्ट होगा चाइना का। और जब फर्स्ट न्यू मून लगता है कैलेंडर, लूनार कैलेंडर के हिसाब से पहला नया चंद्रमा उभरता है, उस टाइम पे ये चुनयुन यात्रा स्टार्ट होती है। और जब full moon, first full moon होता है, उस पे ये एंड होती है पंद्रह दिन के बाद। नेक्स्ट टॉपिक है ड्यूटी ड्रॉबैक स्कीम। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। तो है क्या ये ड्यूटी ड्रॉबैक स्कीम? देखो, कोई मान लो ये ट्रेडर है, व्यापारी ए, इसने बाहर से मान लो अमेरिका से, यूएस से कुछ चीज़ मंगाई, इंपोर्ट की। अब इंपोर्ट पे ये कस्टम ड्यूटी देगा। कस्टम ड्यूटी क्या होती है? कस्टम ड्यूटी बोलते हैं जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती है। हमने बाहर से कुछ मंगाया, इस पे गवर्नमेंट टैक्स लेगी तो वो इंपोर्ट ड्यूटी। हमने यहाँ से इंडिया से यूएस में कुछ बेचा, एक्सपोर्ट किया, तो उस पर एक्सपोर्ट ड्यूटी लगेगी। तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी को मिला के बोलते हैं कस्टम ड्यूटी। तो मान लो ए ट्रेडर था, इसने अमेरिका से कोई चीज़ मंगाई, मान लो कोई चीज़ मंगाई, अब उस पर इसने टैक्स दिया, इंपोर्ट ड्यूटी दी, लेकिन उसने क्या किया, इस पर प्रोसेसिंग की। मान लो इसने कच्चा तेल मंगाया था, मान लो कोई कोई ऐसी, मान लो इसने आटा मंगाया, आटा मंगाया किसी का भी, गेहूं का किसी का भी, उससे इसने प्रोसेसिंग की, उससे ब्रेड बना के बेच रहा है ये। अब ब्रेड बना के फिर दोबारा ये एक्सपोर्ट कर रहा है किसी और कंट्री में, यूएस में या किसी और कंट्री में। तो इसने जब ये खरीदा था माल, तब भी इंपोर्ट ड्यूटी दी होगी। यूएस से जब ए ने खरीदा आटा तो इंपोर्ट ड्यूटी दी थी, और जब बेचेगा जब भी एक्सपोर्ट ड्यूटी देगा, ठीक है, जब भी टैक्स देगा गवर्नमेंट को, बेचेगा प्रोसेसिंग करके, और जब खरीदेगा जब भी देगा। तो गवर्नमेंट ने इसी को, ये जो डबल टैक्सेशन हो रहा है, इससे बचने के लिए ट्रेडर के फायदे के लिए स्कीम चलाई। ये स्कीम चलाई जिसका नाम है ड्यूटी ड्रॉबैक स्कीम। ड्रॉबैक का मतलब वापस लेना, ड्यूटी का मतलब टैक्स, टैक्स को वापस लेने की स्कीम। यानी कि देखो, जो जब इसने ये माल आटा मंगाया था तो इंपोर्ट ड्यूटी जो दी थी, अगर ये प्रोसेसिंग करके एक्सपोर्ट करता है माल को, तो फिर गवर्नमेंट इसकी जो इंपोर्ट ड्यूटी टैक्स लिया था उसको वापस कर देगी कि भैया तूने एक्सपोर्ट ड्यूटी भी अब दी है, तो जो पहले हमने इंपोर्ट ड्यूटी ली थी तुझसे, जो टैक्स लिया था वो अपना वापस ले लो। यही है इंपोर्ट या duty drawback scheme, duty drawback scheme. तो ये एक्सपोर्टर है जो कोई भी, उसको रिफंड देता है कस्टम ड्यूटी जो ली हुई होती है, कोई भी इंपोर्टेड गुड्स है जो ट्रीट किया, प्रोसेस किया और बाद में उसको एक्सपोर्ट कर दिया, तो उसको वापस कर देती है गवर्नमेंट। और ये चार साल के अंदर अंदर कोई भी ट्रेडर क्लेम कर सकता है कि ये मैंने चीज़ मंगाई थी, इंपोर्ट ड्यूटी दी थी इस पर, और अब मैं इसे प्रोसेसिंग करके एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, तो जो पहले मैंने इंपोर्ट ड्यूटी दी थी मुझे वापस कर दो, तो गवर्नमेंट वापस कर देती है। नेक्स्ट टॉपिक है डॉक्टर दीदी। ये डॉक्टर दीदी एक लेडीज़ हैं, एक ही लेडीज़ नहीं है, बहुत सारी हैं यहाँ पे।
झारखंड में 24 डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे लगभग एक हज़ार महिलाएँ हैं जो काम कर रही हैं पशुओं के बारे में अवेयरनेस, लोगों को पशुओं के बीमारी, पशुओं के कैसे ठीक करना, क्या चारा खिलाना, कब खिलाना है, कितना खिलाना है, कैसे उनकी हेल्थ को सुरक्षित रखा जाए, इनके बारे में जानकारी फैला रही हैं, अभियान चला रही हैं। तो इन्हीं महिलाओं को बोला है डॉक्टर दीदी या पशु सखी, पशु सखी। तो एक तरह से ये झारखंड में सोशल कैपिटल क्रिएट कर रही हैं और प्रीलिम्स में सोशल कैपिटल से रिलेटेड कई बार क्वेश्चन पूछा है। तो हमें ये जानना पहली बात तो कि ये डॉक्टर दीदी क्या है वो हमने जान लिया। दूसरा सोशल कैपिटल क्या है ये देखते हैं। देखो सोशल कैपिटल होता है कि हमारे समाज में लोग आपस में मिलजुल के रहें और मिलजुल के काम करें किसी अपने कॉमन पर्पज को अचीव करने के लिए। तो इन जो शेयर्ड वैल्यू हैं इन्हीं को बोलते हैं सोशल कैपिटल, यानी कि आपस में मिलजुल की भावना रहे, प्यार बढ़े, यही है सोशल कैपिटल। यानी कि सेट ऑफ शेयर्ड वैल्यूज और resources that allow individual to work together in a group to achieve a common purpose. तो ये आपको याद रखना है। सोशल कैपिटल क्या है, आपस में हारमोनी, मधुर संबंध रहे लोगों में, एक अपने कॉमन पर्पज को, एक कॉमन उद्देश्य को हासिल करने के लिए साथ मिलके काम करें। तो जो ये डॉक्टर दीदी हैं इनसे क्या-क्या वैल्यू सीखी जा सकती हैं, ये आप देखो। इन्हें सोशल कैपिटल तो ये आपका प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर फोर के लिए इंपॉर्टेंट है। और इनसे वैल्यू क्या-क्या सीखी जा सकती हैं डॉक्टर दीदी से, पशु सखी से, ये भी जीएस फोर एथिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है। पहला तो सोशल इंगेजमेंट और परसुएशन, ये लोगों को मनाती हैं। परसुएशन का मतलब किसी को अपनी बात मनवाना, उन्हें बताती हैं कि किस टाइम पे आप लाइव स्टॉक है, जो पशु है उनका किस टाइम पे चेकअप कराना है, किस टाइम पे उन्हें वैक्सीन देनी है, कोई डीवॉर्मिंग कब करना, हाइजेनिक कंडीशन कैसे मेंटेन करनी है, ब्रीडिंग फैसिलिटी के लिए फीडिंग कब देना है, एनिमल वेस्ट को कैसे मैनेज करना है, जो एनिमल वेस्ट है उसको कैसे मैनेज करना है, ये सब कुछ बताती हैं। डोर टू डोर जाती हैं, कंपेन करती हैं, ये कोलेब्रेशन कर, करते हैं। इसमें कौन कौन, झारखंड गवर्नमेंट कर रही है कोलेब्रेशन, झारखंड गवर्नमेंट का ये एक स्कीम है, देखो Jharkhand opportunity for harnessing rural growth, government of India भी कर रही है, और दूसरा वर्ल्ड बैंक। इनमें तीन मिलके काम कर रहे हैं इस कैंपेन को चलाने के लिए, इनको प्रमोट करने के लिए। कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोवाइड कर रही हैं। देखो लोगों को घर घर जाके कुछ सिखा रही है ना, और कुछ सिखाना ही तो क्या है, कैपेसिटी बिल्डिंग। तो कम्युनिटी रिसोर्सेज की कैपेसिटी बिल्डिंग क्रिएट कर रही हैं लोगों में। थर्टी डे की ट्रेनिंग प्रोग्राम रखती हैं, लोगों को सिखाती हैं किस तरह से पशुओं को सुरक्षित रखा जाए, पोल्ट्री यानी कि मुर्गी कैसे पाला जाए, कैसे उन्हें हेल्दी रखा जाए, बकरियों के लिए, पिग के लिए, सुअर के लिए कैसे केयर की जाए उनको, तो ये सब कुछ बताती हैं। सोशल कैपिटल के बारे में हमने ऊपर डिस्कस कर ही लिया है। नेक्स्ट टॉपिक है यूएई सुल्तान अल जैबर। देखो यूएई आपको पता है एक कंट्री है, यूनाइटेड अरब अमीरात। यहाँ पे देखो ये वाली सऊदी अरब के पास छोटी सी येलो में।
यहाँ के सुल्तान है एक अल जाबेर, इनको क्या है, जो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस होने वाली है ना, ये हर साल होती है क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस। कौन कराता है? United nation. क्यों कराता है? देखो U N F C C C है, United Nation Framework Convention on Climate Change. इसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होती है, आपको पता है हर साल मीटिंग होती है जिसको सी ओ पी बोलते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। और ये इसमें क्या डिसीजन लेते हैं कि ग्रीन हाउस गैस को कम कैसे किया जाए। ग्रीन हाउस गैस आप जानते हो क्या है, जैसे C O two carbon dioxide green house gas है, C H four methane carbon dioxide gas है। तो ये जो गैसें हैं, जो ये गैस हैं, इन ग्रीन हाउस गैस को कम कैसे किया जाए, क्योंकि इनकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है। ग्लोबल वार्मिंग अर्थ के एटमॉस्फेयर का, अर्थ के वातावरण का जो एवरेज टेम्परेचर का बढ़ना ही ग्लोबल वार्मिंग है। तो इसकी वजह से बहुत नुकसान होते हैं, बर्फ़ जो ग्लेशियर से पिघल जाते हैं, समुद्र तल बढ़ेगा, बहुत सारे देश डूब जाएंगे, क्रॉप सिस्टम डिस्ट्रॉय हो सकता है, फूड सिक्योरिटी खतरे में आ सकती है, बहुत सारे नुकसान होंगे। एक्सट्रीम वेदर इवेंट, साइक्लोन कहीं पे आना, कहीं पे सूखा पड़ना, कहीं पे बाढ़ आ रही है, इस तरह के नुकसान होंगे। तो इसको ग्रीन हाउस गैस को कम करने के लिए ये मीटिंग करती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी में जो डिसीजन लिए जाते हैं अब वो इसमें डिस्कस किए जाते हैं कि कितना किस कंट्री ने उस पर काम किया, ग्रीन हाउस गैस कम करने के लिए कितना काम किया, क्या कर रहे हो आप, कैसे अचीव करोगे, वो डिस्कस होता है यूनाइटेड नेशन की जो होती है एनुअल क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस। इस साल इसके सीईओ मतलब एक तरह से कहेंगे अध्यक्ष, यानी कि होस्ट करेंगे, यूएई कंट्री होस्ट करेगा, और इसके जो चेयरपर्सन होंगे सुल्तान अल जबेर को बनाया गया प्रेसिडेंट, एक तरह से बोल सकते हो अध्यक्ष प्रेसिडेंट। तो ये है कौन? सुल्तान अल जबेर। देखो इनकी एक ऑयल कंपनी है जिसके ये सीईओ हैं, chief executive officer. Oil company तो जानते होंगे आप, कोई भी पेट्रोलियम की कंपनी जो पेट्रोल डीजल बनाती है, इनकी कंपनी है, तो वो उसके ये सीईओ हैं। अब प्रॉब्लम क्या है, जब इनको बना दिया इसका यूनाइटेड नेशन की जो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस है इसका प्रेसिडेंट बना दिया, प्रॉब्लम क्या है? देखो प्रॉब्लम ये आ रही है, क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में अभी हमने डिस्कस किया, क्या डिस्कस करते हैं इसमें? इसमें डिस्कस ये करते हैं कि जो ग्रीन हाउस गैस को किस कंट्री ने कितने कदम उठाए इसे कम करने के लिए, और आगे क्या कदम उठाएगी और कैसे अचीव कर रही है एक गोल को। लेकिन देखो ये ऑयल कंपनी के खुद सीईओ हैं और ऑयल कंपनी से ग्रीन हाउस गैस निकलती है जब ऑयल प्रोड्यूस होता है और ऑयल व्हीकल्स में यूज होता है। जब ये खुद ग्रीन हाउस गैस के प्रोडक्शन में खुद हिस्सेदार हैं तो कैसे ये डिसीजन लेंगे क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में? तो ये क्या हो गया, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो गया ना। ये जी एस फोर के पेपर में भी काम आ सकता है आपका, एथिक्स में, मेनली एथिक्स में ही काम आएगा। तो ये क्या हो गया, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। कॉन्फ्लिक्ट का मतलब विवाद, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हर साल किसी ना किसी फॉर्म में, हर साल कोई सा भी mains का पेपर उठा के देख लो आप, जीएस पेपर फोर का, एथिक्स का, हर साल किसी ना किसी तरीके से कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में क्वेश्चन आता ही आता है। क्वेश्चन बदल जाता है, आंसर नहीं बदलता उसका, याद रखना। क्वेश्चन बदल जाएगा, आंसर नहीं बदलेगा। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, डेफिनेशन थोड़ी ना बदलेगी उसकी, वही दोगे आप। तो क्या है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट? देखो अभी एक एग्जाम्पल दिया, ये एग्जाम्पल दे सकते हो आप, जैसे एग्जाम्पल कहता है ना यूपीएससी, एग्जाम्पल के साथ डिस्क्राइब करो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। तो अभी रिसेंट एग्जाम दे सकते, एग्जाम्पल दे सकते हो आप, सुल्तान अल जबर सीईओ हैं ऑयल कंपनी के, उन्हीं को प्रेसिडेंट बनाया गया यूनाइटेड नेशन की एनुअल क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो होती है उसका। तो ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो गया। क्या है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट? जब कोई आदमी पब्लिक ऑफिस का, पब्लिक ऑफिस का यूज प्राइवेट पर्पज के लिए करे, या ये तो करप्शन में भी आ गया, या कह सकते हैं कि देखो पब्लिक और प्राइवेट इंटरेस्ट में जब विवाद पैदा हो, एक तरफ हो पब्लिक के वैल्यूज, एक तरफ हो प्राइवेट। अब इसमें क्या आ रहा है, एक तरफ तो ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना है, दूसरा खुद ये ग्रीन हाउस गैस निकलती है जिनसे ऐसी कंपनी के खुद ये सीईओ हैं, तो अब इसमें तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो गया ना। ये तो वही बात होगी, जिस जज पे केस चल रहा है वही जज उसको सुने, तो ये क्या हो गया, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। भाई साहब आप पे रेप के आरोप लगे और आप ही जज हो फैसला सुनाने के लिए, तो आप क्या ट्रांसपेरेंट दोगे फैसला, डिसीजन दोगे? तो ये क्या है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। तो यही है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। तो यही सिखाना था इसमें बस, बाकी कुछ ये लिखा हुआ है, यही टॉपिक थे आज के।